जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं class 10th hindi का मॉडल पेपर जो बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए हूबहू ऐसे ही रहने वाला है। ठीक है, तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। जैसा आपको पता है कि इस चैनल पर बोर्ड एग्जाम के सभी सब्जेक्टों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तैयारी कराई जा रही है। यदि आप चाहते हैं घर बैठे आपका रिजल्ट 90% से 95% तक रिजल्ट बने तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पर सभी सब्जेक्टों की तैयारी कराई जा रही है बिल्कुल मुफ्त, एक भी रुपए आपसे चार्ज नहीं लिया जा रहा है। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। देखिए आपका पेपर बोर्ड एग्जाम 2024 में कैसे आएगा वही बताने वाला हूं। यहाँ पे मैंने गलती से 2023 लिख दिया था, इसलिए यहाँ पे डिलीट करके इसको 2024 यहाँ मुझे बगल में लिखना पड़ा। ठीक है, तो देखिए पेपर कैसे आएगा, बोर्ड एग्जाम 2024 में आपका पेपर कैसे आने वाला है, इसको पूरा आप शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और खुद से सॉल्व करिएगा। मैं यहाँ पे क्वेश्चन सिर्फ बताऊंगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम 2024 में आएंगे, बाकी सॉल्व आपको करना है। ठीक है, ये जो मॉडल पेपर मैं करा रहा हूं इनके सभी क्वेश्चनों को सॉल्व आपको खुद से करने हैं। देखिए आप कितने क्वेश्चनों के सही जवाब दे ले रहे हैं। अगर ऐसे क्वेश्चन सभी सॉल्व कर लेंगे तो मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि बोर्ड एग्जाम में आपसे एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा और कम समय में सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, और कोई दिक्कत हो रही है बोर्ड एग्जाम 2024 की तैयारी करने में आपको, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके तुरंत जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पर सभी सब्जेक्टों की फ्री में तैयारी कराई जा रही है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की, जो 2024 में पूछे जाएंगे। बोर्ड एग्जाम 2024 में जिसके पूछे जाने की ज्यादा संभावना है, सभी क्वेश्चन आपको बताया जा रहा है। ठीक है, फिलहाल हम आते हैं अपने टॉपिक पर। बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे कैसे और पेपर कैसे बनेगा, 2024 का पेपर होगा कैसे। देखिए कुछ इस तरीके से वहां पर भी लिखा रहेगा, सेम हूबहू इसी तरीके से पेपर होगा। ध्यान दीजिएगा, 3 घंटे 15 मिनट का पेपर होगा, पूर्णांक 70 नंबर का पेपर आएगा। 30 नंबर जैसा कि आपको पता है स्कूल से ही मिल जाता है, इसलिए 70 नंबर का ही पेपर आएगा। और कुछ निर्देश इस तरीके से दिए रहेंगे। थोड़ा निर्देश मैं आपको पढ़ के बता देता हूं। देखिए निर्देश में क्या बोला है, पहला निर्देश है प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। जब आपको ये पेपर मिलेगा तो 15 मिनट आपको समय दिया जाएगा कि इसको आप पढ़ लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए कहाँ पे क्या बोला है, किस तरीके से आपको सॉल्व करना है इस पेपर को। ठीक है, दूसरा निर्देश दिया रहेगा प्रश्न पत्र 2 खंड अ तथा खंड ब में विभाजित होगा, अर्थात खंड अ में 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे और खंड ख में यानी ब में यहाँ पे कुछ वर्णात्मक प्रश्न आएंगे। ठीक है, तीसरा निर्देश है, प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न है। ध्यान दीजिएगा, खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, टोटल बहुविकल्पी प्रश्नों की संख्या जो होगी वो 20 होगी, अर्थात ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों की संख्या 20 होगी, ठीक है। जिसमें सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर सीट पर नीले अथवा काले बॉल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। तो इस निर्देश से यह पता चल गया कि जो बहुविकल्पी प्रश्न होंगे उनको ओ एम आर सीट पर सॉल्व करना, अर्थात गोला करके टिक लगाना, ठीक है। और दूसरी बात, आपको बोर्ड एग्जाम में सिर्फ काले, नीले या काले पेन लेके जाने हैं, वो भी बाल पॉइंट पेन होने चाहिए, जेल पेन नहीं होना चाहिए। चौथा, चौथा निर्देश है, खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, ठीक है। और पांचवा है, ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर एवं व्हाइटनर आदि का प्रयोग न करें। छठवां निर्देश है, प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक दिए गए हैं। तो ये कुछ निर्देश थे, पेपर आपको हूबहू ऐसे ही मिलेगा और यही आएगा पेपर, ऐसे ही सेम आएगा, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, इस तरीके से निर्देश बोला रहेगा। अब क्वेश्चन कैसे आएगा, थोड़ा हम क्वेश्चन पर डिटेल में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो मेरे साथ आप बने रहिए। देखिए, खंड अ, मैंने आपको बताया दो खंडों में पेपर आएगा, खंड अ और खंड ब में। खंड अ में सिर्फ बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, टोटल बहुविकल्पी प्रश्नों की संख्या 20 होगी, तो अर्थात 20 पूर्णांक का खंड अ होगा, जो कि एग्जाम के दृष्टि से और परसेंटेज के दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट खंड होता है। अगर ये खंड 20 नंबर का है, अर्थात रहेगा ही रहेगा, अगर आप 20 नंबर सही कर लेते हो, 20 क्वेश्चनों को सही कर लेते हो, तो 30 नंबर तो आपको स्कूल से मिल जा रहा है, 20 नंबर आपको यहाँ बहुविकल्पी प्रश्न सॉल्व करके मिल जाएगा, तो अर्थात 50% तो रिजल्ट आपका सिर्फ ऐसे ही तैयार हो जा रहा है। 30 स्कूल से मिल जा रहा है नंबर और 20 आप बहुविकल्पी क्वेश्चनों को सही करके पा जा रहे हैं। अब बच रहा है 50 नंबर का पेपर, वर्णात्मक प्रश्न। वर्णात्मक में आप क्या 40 से 45 अगर ला दोगे, क्या नहीं पा सकते हो? पा सकते हो ना। तो 40 से 45% आप यहाँ पे यानी 40-45 नंबर ला देते हो 50 में से, तो 50 40 90 हो जाएगा, या 45 लाओगे तो 95 हो जाएगा। तो यहाँ पर चा-, 90 से 95% रिजल्ट आपका आसानी से बन जा रहा है, ठीक है। फिलहाल हम आते हैं अपने क्वेश्चनों पर। देखिए क्वेश्चन आएंगे कैसे, जैसे यहां पर ऐसे सेम दिया रहेगा, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। ये क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं कराऊंगा, इसलिए नहीं सॉल्व कराऊंगा क्योंकि मैं, मैं मॉडल पेपर सॉल्व करा रहा हूं, मॉडल पेपर करा रहा हूं। और मॉडल पेपर कराने का मतलब ये आप खुद से सॉल्व करेंगे, ना कि मैं सॉल्व कराऊंगा। इसी तरीके से पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूं, इसको आप खुद से सॉल्व करने का प्रयास करिए, इसका आंसर ढूंढने का प्रयास करिए, ठीक है। और ये सब का जो वैकल्पिक प्रश्न है, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चनों का आंसर मिल जाएगा जो मैं वीडियो में बता रहा हूं, पढ़ा रहा हूं आपको, ठीक है। और सारे के सारे क्वेश्चनों का आंसर मिल जाएगा कुछ दिन बाद। अगर आप वीडियो देख रहे होंगे इस अपलोड करने के बाद ये वीडियो मेरे द्वारा, तो आपको पूरे प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। फिलहाल आप क्वेश्चन को मैं पढ़ता चल रहा हूं, इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे। आपको आपको क्या करना है कि अपने से इसको सॉल्व करना है। देखिए आप कितने क्वेश्चनों को सॉल्व कर पा रहे हैं, और इस, अगर आपको नहीं आ रहा तो इसका आंसर ढूंढने का प्रयास करिए। ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में आपके क्वेश्चन आएंगे। अगर तैयारी अभी से नहीं करोगे तो बाद में पछताओगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, चिंतामणि किस विधा की रचना है। तीसरा है, गबन किसकी रचना है। सब एक एक नंबर के क्वेश्चन है, बहुविकल्पी है, एक एक नंबर के आएंगे, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, शुक्ल युग की समावधि क्या है, ठीक है। तो समावधि क्या है ये सब मैं कराऊंगा नहीं, आप अपने से सॉल्व करिए। नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। सब एक एक नंबर के क्वेश्चन है, अपने से सॉल्व करते रहिए इसको, ठीक है। और सभी सब्जेक्टों का मैं करा दूंगा। इसके पहले मैंने हिंदी का आपको बता दिया था कौन सा टॉपिक कितने नंबर का आएगा, कौन सा टॉपिक कहाँ कहाँ पे पढ़ना है, कहाँ से वह विकल्पी प्रश्न आएगा, कहाँ से वर्णात्मक प्रश्न आएगा, मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के अंत में वह वीडियो मिल जाएगा, नहीं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मैं दे दूंगा, वहां से आप जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स था, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। आगे विकल्प दिए गए, चलिए उसको हम आपको दिखा देते हैं। तो यहां पे आपसे पूछा गया था क्वेश्चन, प्रिय प्रवास किस युग की रचना है, चार ऑप्शन इसके दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, मधुशाला किसकी रचना है। आठवां है, भारत भारती किसकी रचना है। और नौवां है, आधुनिक काल कब से कब तक है, यानी समय सीमा पूछा गया है। दसवां प्रश्न है, मतिराम किस युग के कवि है। ग्यारहवां है, हास्य रस का स्थायी भाव है। अब देखिए बारहवां क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके कुछ दोहे दे दिए गए, सोहत ओढ़ पीठ पर श्याम सलोने गात, मनु नीलमणि शैल पर आत प्रभु प्रभात। तो यहाँ पे अलंकार से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, अलंकार से यहाँ पे आया है, किसका उदाहरण है ये आपको बताना है। तो अलंकार पढ़ाया गया है, सब इस चैनल में पढ़ा दिया जाएगा, बने रहिए मेरे साथ। अगर नहीं आप अभी देख रहे हो इस वीडियो को जब मैं अपलोड कर रहा हूं तो अभी ये सब टॉपिक नहीं पढ़ाए गए हैं। अगर आप एक महीने बाद देख रहे हो इस वीडियो को तो समझ लीजिए टॉपिक सभी पढ़ाए गए हैं। आप इस चैनल के माध्यम से प्लेलिस्ट में जाइए, क्लास टेंथ बोर्ड एग्जाम चौबीस में, उस प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगी एक एक टॉपिक के, ठीक है। तो उसको वहां से आप तैयार कर लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी बोर्ड एग्जाम में। प्रश्न नंबर तेरह है, रोल रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है, आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। पंद्रह है, प्रत्यय के कितने भेद हैं। सब वैकल्पिक प्रश्न है दोस्तों ये सब। सोलह है, पीताम्बर में कौन सा समास है। और सत्रह है, आंसू का तत्सम शब्द या तत्सम रूप है। आगे देख लीजिए।
अभी आपने देखा क्वेश्चन एक उन आंसू के तत्सम रूप है, तो इसका ये ऑप्शन दिया गया, चारों सॉल्व कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है यण संधि का सूत्र है। क्वेश्चन नंबर 19 है फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति है। और 20 है अपठत धातु का वचन एवं पुरुष है। तो ये टोटल 20 क्वेश्चन बहुविकल्पी थे और ऐसे ही बोर्ड एग्जाम में आपके आएंगे भी, और कुछ क्वेश्चन तो यहीं से भी आ सकते हैं आपके बोर्ड एग्जाम। इसलिए मॉडल पेपर को आप सॉल्व करिए, देखिए कितने समय में आप सॉल्व कर पा रहे हैं। ठीक है, अब हूबहू ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ध्यान दीजिएगा, मैं पहले बार बार बता रहा हूं, ऐसा ही पेपर आएगा। अब आएगा खंड बी से वर्णनात्मक प्रश्न जो टोटल 50 पूर्णांक का होगा और ये भी एग्जाम के दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट होता है। यहीं से बच्चे जो होते अच्छे रिजल्ट उठाते हैं, तो इसी के माध्यम से 50 में से जो 40-45 पा जाता है तो उसका रिजल्ट चला जाता है 85, 90, 95 तक, और जो डाउन पाता है तो उसका रिजल्ट 70 के नीचे ही रह जाता है। तो यहीं पे आपको नंबर उठाने हैं। देखिए खंड ब में 6 नंबर का पहला प्रश्न आएगा और उसमें बोला रहेगा निम्नांकित गद्यांश पर आधारित 3 प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो कुछ इस तरीके से आपका गद्यांश दिया रहेगा। गद्यांश पढ़ूंगा तो काफी समय हो जाएगा, वीडियो मैं चाहता हूं छोटे से छोटे में बन जाए और अच्छे से आप इसको सॉल्व कर पाओ। तो यह दोस्तों इस तरीके से गद्यांश दे देगा। गद्यांश में 3 क्वेश्चन दे देगा जो दो दो नंबर के होंगे। ठीक है, दो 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 यानी दो तिहाई छह, छह नंबर का प्रश्न आएगा तो दो दो नंबर आपको इन प्रश्नों का उत्तर दे के मिल जाएगा इस गद्यांश के माध्यम से। मैं गद्यांश भी बता दूंगा कौन सा गद्यांश आपको पढ़ना है जो आपको बोर्ड एग्जाम में फंसेगा, या अथवा करके एक गद्यांश नीचे और दिया रहेगा। दोनों गद्यांशों में से जिसका आंसर आपको पता है उन दोनों में से आप किसी एक का आंसर दे सकते हैं। ठीक है, इसमें भी 3 नंबर का प्रश्न दिया रहेगा, दो दो, तीन क्वेश्चन दिया रहेगा जो दो दो नंबर का होगा। अगर आपको अथवा के ऊपर वाले का गद्यांश का उत्तर पता है तो वहां पर दे दीजिए, नहीं तो नीचे वाले का उत्तर दे दीजिए, जो आपको उचित लगे उसका आंसर दे दीजिए, लेकिन करना कोई एक रहेगा। जहां पे अथवा बोल देगा उसमें से किसी एक का ही आंसर आपको देना होगा। क्वेश्चन नंबर 2 पद्यांश पर आधारित होगा, 3 प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे। चरण कमल बंदो हरिराय, देखिए यहां से 6 नंबर का प्रश्न आएगा, पद्यांश आपका दिया है, आगे मैं दिखाता हूं आपको अगले पेज में है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे चरण कमल बंदो हरिराई जाकी कृपा पगु गिरी लय हो, ये सब आपका क्या है, पद्यांश है। ठीक है, पद्यांश के अंतर्गत आपसे 3 क्वेश्चन यहाँ पर पूछा रहेगा जो टोटल दो दो नंबर का होगा, अर्थात 6 नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा। या अथवा करके बोला रहेगा, इस तरीके से नीचे देखिए, नीचे आपको देखने को मिल रहा है सुनि सुंदर वैन सुधारस साने, तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए यहां से यहां तक आपका क्या है, ये गद्यांश है। ठीक है, सॉरी पद्यांश है, ये पद्यांश है। अब पद्यांश में 3 क्वेश्चन आपसे पूछ ले रहा है तो इन तीनों का जवाब देना होगा, दो दो नंबर के होंगे। तो अथवा करके दिया, अथवा के ऊपर या अथवा के ऊपर वाले करिए या तो नीचे वाले करिए, दोनों में से किसी एक का आंसर देना होगा। तो काफी पेपर आसान आएगा आपका, टेंशन मत लीजिए, जो जो तैयार करा रहा हूं उसको आप तैयार करके चले जाइएगा। और फिलहाल इसको आप अपने से सॉल्व करिएगा और सभी सब्जेक्टों का मैं आपको मॉडल पेपर बता दूंगा। ठीक है, और प्रश्न नंबर तीन है, देखिए यहाँ बोला रहेगा दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए, जो दो प्लस तीन अर्थात पांच नंबर का प्रश्न यहाँ से आएगा, अथवा करके दिया रहेगा। देखिए यहाँ पर आपका क्या है, संस्कृत में गद्यांश दिया रहेगा अथवा करके एक गद्यांश और दिया रहेगा। इन दोनों में से जिसका आंसर आपको पता है उसका आप जवाब दे दीजिए, पांच नंबर आपको यहां से मिल जाएगा। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है वर्णनात्मक प्रश्न के अंतर्गत दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पे देखिए आपका पद्यांश दिया रहेगा संस्कृत में, गद्यांश भी दिया गया संस्कृत में, पद्यांश भी दिया रहेगा संस्कृत में, जो टोटल पांच नंबर का होगा। ठीक है, क्लियर हो गया। और इसका अनुवाद आपको हिंदी में करना होगा। ठीक है, आगे क्वेश्चन कैसे आएंगे चलिए उसको भी मैं आपको बता देता हूं। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए चौथे मैंने बताया सब में अथवा अथवा करके दिया रहेगा, ध्यान दीजिएगा, दो में से किसी एक को करना होगा। अब पांचवा आएगा, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। तो आपके डिस्ट्रिक्ट के अनुसार खंड काव्य आपका अलग अलग होता है, ये सभी आपको बता दिया जाएगा। अगर आपको खंड काव्य नहीं पता है कौन सा खंड काव्य आपको पढ़ना है तो मैं बता दूंगा किस जिले के बच्चों के लिए कौन सा खंड काव्य है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे ध्यान दीजिए जो खंडकाव्य जिसके लिए होगा मैं बता देता हूँ। जैसे मैं प्रयागराज से हूँ तो अग्र पूजा यहाँ प्रयागराज के बच्चों के लिए खंडकाव्य है। ठीक है, तो प्रयागराज वाले ये तैयार, तैयार कर लीजिए। और अदर डिस्ट्रिक्ट वाले अगर बच्चे हैं तो कमेंट में बताएंगे तो मैं उनको भी बता दूंगा कि कौन सा खंडकाव्य किस जिलों के बच्चों के लिए है और कौन सा तैयार करना है। नहीं तो आप अपने टीचर से पूछ लेंगे तो वो भी आपको बता देंगे कौन सा खंडकाव्य तैयार करना है। ठीक है, अब देखिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्स आए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देगा दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तीन लेखकों का जीवन परिचय पूछेगा, दिया रहेगा। ठीक है, तीन लेखकों का जीवन परिचय यहाँ पे दिया रहेगा, मतलब तीन लेखकों के लेखकों के बारे में पूछेगा, लेकिन उनका किसी एक का ही जीवन परिचय आपको लिखना होगा। टोटल पांच नंबर का होगा। तीन नंबर तो जीवन परिचय लिखने के लिए हो गया और दो रचनाएं लिखने के लिए। टोटल पांच नंबर का प्रश्न यहाँ आपको जीवन परिचय लिखकर मिल जाएगा। और खंड प्रश्न छह नंबर में यहां पर भी आपसे जीवन पर देखिए प्रश्न छह के क और प्रश्न छह के ख में दोनों में जीवन परिचय ही पूछा रहेगा। ठीक है, और तीन तीन जीवन परिचय दोनों में दिए रहेंगे, तो याद रखिएगा पांच पांच नंबर के तो जीवन परिचय आपके हो जाएंगे। ठीक है, तो तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना होगा, इसमें तीनों में से किसी एक का, क्योंकि अभी एक अगले पेज में दिया गया। ठीक है, तो आपको याद रखना है, मैं बता दूंगा कौन सा जीवन परिचय आपको तैयार करना है जो आपके बोर्ड एग्जाम में आ जाएगा। चैनल से बने रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहेंगे तो पूरा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा एक एक वीडियो का। ठीक है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
तो अगले कवि थे महाकवि सूरदास जी, ठीक है। अब प्रश्न नंबर सेवन, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो। दो नंबर तो आपको श्लोक लिखने के मिल जाएंगे, श्लोक कोई एक तैयार कर लीजिएगा, नहीं तैयार कर पा रहे हैं तो इस चैनल पर सब कुछ बता दिया जाएगा और बताया गया है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगर वीडियो एक महीने बाद देख रहे हैं तो समझ लीजिए सब कुछ बताया गया है। अगर आप तुरंत अभी देख रहे हो तो अभी कुछ टॉपिक के नहीं बताई गई, जो बताई गई वो तैयार करते रहिए, ठीक है। सब्सक्राइब करके जुड़ना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो इसी तरीके से चार पांच क्वेश्चन पूछा रहेगा और किन्हीं दो क्वेश्चनों का आंसर आपको क्या करना होगा, संस्कृत में ही देना होगा। संस्कृत में प्रश्न पूछा रहेगा क्वेश्चन नंबर एट के अंतर्गत और दो दो नंबर के दोनों क्वेश्चन होंगे, अर्थात चार नंबर आपको मिल जाएगा किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देकर आपको, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा रहेगा, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो निबंध इसमें से आएगा, चार पांच टॉपिक इस तरीके से दिए रहेंगे, जो टॉपिक आपको पता होगा उसमें से आप उसमें से किसी एक पर आप निबंध लिख देंगे तो नौ नंबर आपको निबंध का मिल जाएगा। कौन कौन सा निबंध तैयार करना है इस चैनल पर आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से ही आपका हिंदी का पेपर आएगा, हूबहू ऐसा ही आएगा, ये मान के चलिए हूबहू पेपर ऐसा ही आएगा, कोई भी चेंजिंग नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंतर्गत निबंध है तो निबंध ही वहां पूछेगा, यहाँ पे उत्तर संस्कृत में दीजिए तो संस्कृत में ही पूछेगा। इतने ही क्वेश्चन आएंगे, नौ वर्णात्मक प्रश्न आएंगे और बीस आपके बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे। हूबहू ऐसा ही पेपर बनेगा, कोई भी चेंजिंग नहीं होगा। Board exam 2024 में चेंज होगा तो क्वेश्चन थोड़े चेंज होंगे, ठीक है, थोड़े चेंज होंगे, और नहीं आप मिलाओगे पेपर तो सेम हूबहू ऐसे ही मिलते रहेंगे, थोड़े बहुत चेंज होंगे, पूरा क्वेश्चन यहां से नहीं आएगा, थोड़ा पेपर आपका चेंज रहेगा, ठीक है। चेंज होने का मतलब क्वेश्चन चेंज रहेगा, लेकिन पूछे जाने का तरीका सेम ऐसे ही रहेगा। इसलिए आप मॉडल पेपरों को सॉल्व करिए, सभी सब्जेक्टों का मैं मॉडल पेपर इस चैनल पर करा दूंगा, टेंशन नहीं लेना है, इस चैनल से बने रहेंगे तो अब मैं दावा दे रहा हूं कि नब्बे से पंचानवे परसेंट रिजल्ट आप उठा सकते हो, इसकी मैं गारंटी ले रहा हूं। बिना ज्यादा मेहनत किए घर बैठे आसानी से नब्बे से पंचानवे परसेंट रिजल्ट प्राप्त कर सकते हो इस चैनल के माध्यम से। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस चैनल से जुड़ जाएं, नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा, जैसे वीडियो अपलोड किया जाएगा नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट सब्जेक्ट के मॉडल पेपर के साथ या किसी अन्य सब्जेक्ट के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।